दो आधे जिन के स्वापन में संप दिखाई दें तो सिब पुराण में उसका समादान है कि महादेव के उपर ले टीवी में देख लो महादेव के ऊपर गौमादा का कच्चा दुख्द चड़ा दीजेगा कच्चा दू चड़ा दीजेगा संकर जी के ऊपर तो स्वपन में जो साप दीखा है वे दोस बिलकुर समात्त हो जाएगा बहुतों की कुंडली में कालसर्फ दोस होता है कालसर्फ दोस कुंडली में ठीक नहीं है मेरी भी कुंडली में है कालसर्फ दोस इसलिए तो एक जगे टिकता नहीं हूँ, भागता ही रहता हूँ, चलता ही रहता हूँ, मेरी कुंडली में कालिशर्फ दूस है लेकन ऐसा बताते हैं कि जिसकी कुंडली में कालिशर्फ दूस हो, उसको सांप से भै होता है उसके लिए सरफ को उसके लिए दिकत होती है लेकिन मेरे लिए ये बिल्कुल बिपरीत है एक दम बिल्कुल मेरी कुंडली में मेरी जनम पत्री में काल सरफ दोस है लेकन ये साफ मेरे लिए मित्र की तरह है सरफ ये सब असली हैं नागबंचमी के हैं और मैं महादेब का पुजारी हूँ और मजे लगता है कि मैंने किसी के लिए कभी कुछ बुरा किया ही नहीं है तो मेरे लिए कभी घत्रा हो ही नहीं सकते सिवरात्री के समय पर साबन के महीने में सर्पका दर्सन बड़ा सुब होता है त। सोचा है बैसे तो यहां साप है यह नहीं तो टी बी में यह आपको दरस्ण कराई देते हैं किसी के कुंडली में एद्धी कालसरब दोस हो भी तो वो बेल्कुल और यहां कालसरब दोस की पूजा तो नहीं है हाँ पूजन इस परकार से है आपकी जनम पत्री में काल सर्फ दोस अपना प्रभाव नहीं दिखाएगा बिल्कुल भी नहीं दिखाएगा आज का दिन हमारे और आपके लिए इतना प्रभाव सालिय है इतना आनंदोत बगन कर देने वाला दिन है एक वार जय करा लगाएए बोलिये कोटिश्वरनात भगवान की रामनात भगवान की नमपारवती बदेरहराव जय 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 श्री रादेश्या उस समय तो मुझे नहीं पता था इस सांप के प्रति गंडों गंडों तक छाती पच्छबट के एक अधा सुनते रहे लेकिन एक दिन में टीवी में देख रहा पीचे से सांप यू निकल के उपर में और ये बाप ये बाप ये क्या है पता ही नहीं लेगा था पीचे से यू ऐसे निकल के यू यू ऐसे नागपंज दे ये देखे आप मैं आप सब को बहुत अग्रह पुर्वक में मुझसे आप सोवार कथा सुन लो आप संकल्प करें कि हम महादेव से जुड़ेंगे नहीं और मेरा संकल्प है कि मैं तुम्हें महादेव से संग चिप्टा करके ही रहूँगा उसके चरडों से उसके पामों से कहां जाओ के कह यह देवता निराला है अद्बुत है अद्बुत है बोल बं मैं कहुँगा बोल बं आप कहोगे बं बं तीक है बोल बं बोल बं बोल बं बली शंकर भगवान की जय है अनन्द